नमस्कार दोस्तों, GRY 2 India YouTube channel में आपका स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो आज के अपना टेस्ट सीरीज जो सेकंड है, तो ये जो सेकंड टेस्ट सीरीज है मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगी और इसमें जो क्वेश्चन है 25 एमसीक्यू है, जो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है। तो जितनी हो सके आप प्रैक्टिस ज़रूर करें इसी चैनल पे इस करें, क्योंकि मेरे जो क्वेश्चन है बहुत ही मोस्ट रहने वाले हैं और मैं अभी ये क्वेश्चन करवाने जा रहा हूँ। तो सबसे पहला question, hyperlink can be, hyperlink हो सकता है। तो हाइपरलिंक में क्या हो सकते हैं? टेक्स्ट, ड्राइंग, ऑब्जेक्ट, पिक्चर। तो मतलब इसका जो सही आंसर है वो है डी। और हाइपरलिंक की जो शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस के। तो एम एस वर्ड में जो हाइपरलिंक की शॉर्टकट की है वो क्या है? कंट्रोल प्लस के। नेक्स्ट कि what will be default data type 2.5 in C. तो 2.5 इन सी में जो डिफ़ॉल्ट डेटा टाइप होता है वो क्या होगा? तो वो होगा यहाँ पे डबल। सही आंसर है इसका बी। नेक्स्ट, निम्न में से किस कमेटी ने सी भाषा का मानक तैयार किया था? तो यहाँ पे कौन सी कमेटी ने स्टैंडर्डाइज सी लैंग्वेज की थी? तो वो की थी आंसी। सही आंसर होगा इसका ए। नेक्स्ट फोर्थ नंबर, किसी फाइल को ट्रोकेट करने का अर्थ है, ट्रोकेट करने का जो अर्थ होता है वो क्या होता है? Deleting content of a file. तो सही आंसर होगा इसका सी। इजी नंबर क्वेश्चन कि एक यूनिक टैग है जो आमतौर पर एक संख्या फाइल सिस्टम के भीतर फाइल की पहचान करती है। तो मतलब भीतर का मतलब ये होता है अंदर जो फाइल की जो पहचान करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे बोलते हैं एक फाइल आइडेंटिफायर। तो सही आंसर होगा इसका A. Next, which is the drawback of the deadlock prevention. तो डेडलॉक प्रिवेंशन का दोष कारण, दोष कौन सा है? तो इसमें जो प्रिवेंशन जो है इसमें कौन सा है? तो वो है यहाँ पे लो रिसोर्स यूटिलाइजेशन। तो सही आंसर होगा इसका D. Next, a system is in the safe state. एक सिस्टम सुरक्षित स्थिति में है यदि, तो सिस्टम सुरक्षित स्थिति में होता है कब होता है ये? ये होता है all process can completed their execution. Execution के समय सारी प्रोसेस क्या होनी चाहिए? कंप्लीट होनी चाहिए। तो यहाँ इसका सही आंसर होगा A. Next, the mapping from logical address to physical address. मतलब यहाँ पे logical address to physical address done by, तो लॉजिकल एड्रेस से फिजिकल एड्रेस की मैपिंग किसके द्वारा की जाती है? तो ये जो की जाती है मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट द्वारा। तो सही आंसर होगा इसका बी। नेक्स्ट, ब्लेडी एनोमोले किस पेज रिप्लेसमेंट एल्गोरिथम में देखा गया? तो ये जो है अपना किस पेज एल्गोरिथम में, तो ये देखा गया फिफो। फिफो की जो फुल फॉर्म है वो है first in first in first out.
नेक्स्ट टेन नंबर कि what is artificial intelligence. तो एआई जो है वो क्या है? तो एआई जो होता है वो क्या होता है? तो एआई होता है a field that aim to develop intelligent machine. तो मतलब एक जो होती है ये क्या करता है, ये विकास करता है किसका, इंटेलिजेंट मशीन का। तो यहाँ पे सही आंसर होगा किसका, टेन का सी। नेक्स्ट इलेवेंथ, एक नोड क्या है? तो एक नोड जो होती है वो क्या होती है? तो एक नोड होती है जो होती है यहाँ पे इलेवन का सही आंसर है वो है बी, एक computer on a blockchain. Next, when a record is a chain who can access it. जब कोई रिकॉर्ड एक चैन में होता है तो उस एक्सेस को कर सकता है, तो क्या कर सकता है यहाँ पे? तो ट्वेल्व का जो सही आंसर वो है only the people involve in the transaction. तो सही आंसर होगा इसका D. Next, different learning method does not include, कि विभिन्न लर्निंग मेथड में शामिल नहीं है। तो लर्निंग मेथड में जो शामिल नहीं है वो बताना है। तो शामिल कौन कौन से हैं इसमें से? तो इसमें से जो शामिल है वो है मेमोरियलाइजेशन, एनालॉजी और डिडक्शन। तो शामिल कौन सा नहीं है वो है इंट्रोडक्शन, शामिल नहीं है। नेक्स्ट फोर्टीन, फोर्टीन क्वेश्चन कह रहा है कि लैंग्वेज के एक मॉडल में वे श्रेणियाँ होती है जिनमें शामिल नहीं है। तो मतलब ये model language of consist of category which does not include. तो कैटेगरी जो इंक्लूड नहीं है वो कौन सी यहाँ पे? तो वो है यहाँ पे स्ट्रक्चरल यूनिट। तो यहाँ पे जो होती है कौन कौन सी, language unit, role structure of unit और सिस्टम कॉन्स्टेंट। तो ये सारी क्या होती है यहाँ पे वर्क करती है, यहाँ पे कैटेगरी होती है। और जो ये है डी, इसका सही आंसर है वो जो नहीं होता है। Next fifteen, which is not valid edition of M S PowerPoint. तो एम एस पावर पॉइंट का जो वैलिड एडिशन है वो नहीं है, वो बताना है। तो एम एस ऑफिस का जो वर्जन जो है कौन कौन से है वो ध्यान रखना है आपको। M S Office 2000, 2003, 2007, 2010, 2013, 2016, 2019। और एम एस पावर पॉइंट में आपको क्या ध्यान रखना है, एम एस पावर पॉइंट जो है, एम एस पावर पॉइंट ये जो होता है ऑफिस सूट का, सूट का क्या है, ये एक प्रोग्राम है। एम एस पावर पॉइंट का एक्सटेंशन जो होता है डॉट पी पी टी x, ये ध्यान रखना है एक तो आपको। और पी पी टी एक्स के बाद यहाँ पे जो रन कमांड में क्या लिखा जाता है, power P N T dot E X C file, ये रन होती है। और पावर पॉइंट में जो होता है क्या होती है, स्लाइड होती है। और पावर पॉइंट में क्या बनाया जाता है, प्रेजेंटेशन बनाया जाता है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वैलिड एडिशन नहीं है, तो वैलिड एडिशन 2011 जो नहीं है। Next, the PowerPoint view the display only text, तो यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल बुलेट। पावर पॉइंट में कौन सा व्यू केवल टेक्स्ट और बुलेट्स को प्रदर्शित करता है, तो वो कौन सा व्यू होता है, वो होता है यहाँ पे आउटलाइन व्यू। 16 का जो सही आंसर है वो है A. Next, what is the default PowerPoint standard layout. Default PowerPoint का मानक लेआउट क्या होता है, तो यहाँ 17 का जो सही आंसर वो है बी, टाइटल स्लाइड। नेक्स्ट, फिर यहाँ पे क्वेश्चन है एक डॉक्यूमेंट में एम एस वर्ड में टेबल अधिकतम कॉलम कितने डाले जा सकते हैं। तो एम एस वर्ड में जो टेबल होती है, एम एस वर्ड में आपको जब टेबल क्रिएट करना हो तो ये जो टेबल होती है इंसर्ट टैब में मौजूद होती है, किसमें होगी, इंसर्ट टैब में। और टेबल क्रिएट करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट, डिफ़ॉल्ट आपको ध्यान रखना है कि ये चीज़ बाय डिफ़ॉल्ट जो टेबल आती है तो वो फाइव मल्टीप्लाई टू, मतलब ये कॉलम को रिप्रेजेंट करता है और ये रो को रिप्रेजेंट करता है। और जो डिफ़ॉल्ट तो ये हो गए यहाँ पे फाइव इस टू टू। और यहाँ पे एम एस वर्ड में ही टेबल जब क्रिएट करते हो तो मैक्सिमम जो कॉलम की संख्या है, जो कॉलम है वो कितने हैं, 63, और रो जो होती है वो कितनी होती है, रो होती है बत्तीस सात सौ सैंसठ। ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट, किसी भी वर्ण के लिए आप अधिकतम कितना फॉन्ट आकार लागू कर सकते हैं, तो मैक्सिमम साइज जो होती है font size, maximum font size होती है वो होती है 1638, और मिनिमम जो होती है वो कितनी होती है 8। तो मिनिमम ये है और मैक्सिमम ये है। और बाय डिफ़ॉल्ट जो होती है 8 से 72 उस बॉक्स के अंदर जो लिस्ट बॉक्स होता है उसके अंदर दिखाई देती है। तो इसका सही आंसर होगा बी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा टैब आपको डेटा स्रोत में रिकॉर्ड जोड़ने, हटाने और बदलने की अनुमति देता है? जोड़ने, हटाने और बदलने की जो अनुमति देता है वो कौन सा है? एडिट डेटा सोर्स बटन। तो सही आंसर होगा C. Batch processing is given preference over online transaction processing when. Batch processing को ऑनलाइन ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग पर प्रेफरेंस दी जाती है जब, तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा 21 का, तो 21 का सही आंसर देखते हैं। प्रोसेसिंग एफिशिएंसी इन इम्पोर्टेंट, ये भी ट्रू है। The volume of data be process the large, ये भी राइट है। और यहाँ पे only predict process is needed, तो ये भी राइट है। लेकिन लार्ज नंबर ऑफ क्वेरी यहाँ पे ये रॉन्ग है। तो इसका सही आंसर हो गया यहाँ पे D. 22, management information system is one which, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैनेजमेंट सिस्टम वो है जो, तो मैनेजमेंट सिस्टम मतलब M I S, M I S के बारे में यहाँ पे पूछा है। तो यहाँ 22 का जो सही आंसर वो है यहाँ पे B, process data to be yield information of the value and tactical management.
Next, data mining use to support, तो डेटा माइनिंग का सपोर्ट जो होता है सहायता के लिए प्रयोग किया जाता है। तो 23 का जो सही आंसर वो है detecting pattern in the operational data, तो सही आंसर होगा इसका सी। नेक्स्ट, इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने की रणनीति में शामिल है, तो इन्फॉर्मेशन में शामिल क्या है यहाँ पे, तो वो है आइडेंटिफाई इंफॉर्मेशन सोर्स, सेकंड है using information flow model of organise, तो सही आंसर होगा फर्स्ट और सेकंड, मतलब फर्स्ट और सेकंड यहाँ पे राइट है। तो 24 का सही आंसर है ए। नेक्स्ट 25, 25 कह रहा है यहाँ पे interviewing top level manager is essential as the first stage of information, तो यहाँ पे गैदरिंग, तो यहाँ पे देख सकते हैं तो टॉप लेवल मैनेजर का जो इंटरव्यू करना आवश्यक है वो क्या होता है यहाँ पे, वो होता है they can give your overview of the organise of specify object of the system, तो सही आंसर होगा इसका बी। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।